नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, एक और नए आइडिया के साथ। तो गाइस यार 10 तारीख को मिस्टर बीस्ट आ रहा है इंडिया, वो भी अपनी पूरी सेना लेके साथ में लॉन्च करेगा अपनी चॉकलेट फीस्टेबल्स, जिसका गाइस वो अपनी हर वीडियो में प्रमोशन करता रहता है। और पता नहीं गाइस, मुझे तो उसी की बातें सुन के कभी कभी ऐसा लगता है कि पता नहीं जो क्या बता रहा है। तो इस वजह से मैंने एक बार ट्राई करा कि चलो इसकी एक बार चॉकलेट मंगा गई देखें, तो पता चला यार ये तो इंडिया में थी नहीं। फिर बाद में इम्पोर्टेड तो बहुत ज़्यादा महंगी थी, तो फिर मैंने छोड़ दिया। अब फाइनली पता चल रहा है वो कैरी मिनाटी के साथ जो है कोलैब करके जैसे भी लॉन्च कर रहा है अपनी इंडिया में फीस्टेबल्स। तो एक बार तो गाइस उसे चखना बनता ही है, जब भी हो जाएगी तो वो दस तारीख को आगे करेगा, तो दस तारीख को और साथ में प्राइम कर रहा है लोगन पॉल के साथ। अब इनको गाइस मैं ज़्यादा देखता नहीं हूँ, लेकिन नाम सुन रखा है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं उसी फीस्टेबल्स चॉकलेट को। बेसिकली गाइस यार खाने के लिए नहीं बनाएंगे, हम बनाएंगे अपने टाइम पास के लिए। है जैसे आपने देखा होगा फिडजेट स्पिनर रहता है, वैसे यार इस तरीके से उसे दबाते रहो। मैंने जो है ना यूट्यूब पे वीडियोस देखी थी, पेपर का आईफोन बना के जो है ना उसके अंदर कुछ तो भर रखा था, बहुत ही सेटिस्फाइड लग रहा था। उसी हिसाब से यार मुझे वो बढ़िया लगा, मैंने सोचा फीस्टेबल्स का बनाते हैं। चलो तो चलो गाइस देखते हैं कि अपनी फीस्टेबल्स चॉकलेट कैसी बनती है। स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेट्स गो।
तो गाइस अपनी फीस्टेबल्स चॉकलेट को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए टेम्पलेट और इनके प्रिंट आउट। देख सकते हो कुछ इस तरीके के कलर प्रिंट आउट निकाल हैं मैंने प्लेन पेपर पे जो आता है ए फोर साइज का, और इनकी टेम्पलेट लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। और एक जो पेपर होता है ना उससे एक चॉकलेट बनेगी। तो ये हमारा एक टेम्पलेट मैंने ले लिया है और इसे सिंपल जो कटिंग नाइफ आता है उससे मैं कट कर रहा हूँ। और गाइस कम से कम मार्जिन रख के काटोगे एकदम सफाई से तो उतनी अच्छी हमारी बनेगी। और यार कैंची से काटना चाहते हो तो कैंची से भी काट सकते हो। तो इस तरीके से जो साइडों में रैपर के एंड में जो ये कटिंग आती है ना, ये भी बिल्कुल वैसी दी हुई है, तो इसे भी थोड़ा सा ध्यान से काटोगे और भी ज़्यादा रियलिस्टिक लगेगी। तो यहाँ पे मैंने एक अपना काट लिया है और ये जो दूसरा वाला है इसमें साइडों में दो ब्लू कलर की पट्टियाँ निकली हुई हैं दोनों साइड में, तो इन्हें जो है ना अपनी इस रैपर के साथ ही काटना है। और यार मुझे कमेंट आते हैं कि भाई आप ये टेम्पलेट कहाँ से लाते हो, तो यार कहाँ से नहीं लाता मैं, ये इंटरनेट पे से इमेजेस डाउनलोड कर करके अपने हिसाब से टेस्ट करके जो है ना खुद ही बनाता हूँ, थोड़ी सी घिसाई करता हूँ अपनी, और उसके बाद अपने ये टेम्पलेट बन जाते हैं। पहले मैं खुद से ट्राई करता हूँ कि कैसी कैसी बनेगी और कैसे अच्छी रहेगी लगेगी, और उसके बाद गाइस मैं अपना फाइनल प्रोडक्ट बनाता हूँ आपके सामने। तो इस इस तरीके से सिंपल प्रोसेस रहता है, कुछ भी गाइस ऐसा नहीं है कि कुछ मेरे लिए रखी हुई है वेबसाइट में बस सर्च करके और आपके सामने पेश कर देता हूँ। हाँ थोड़ा बहुत उसमें मैं अपनी तरफ से चीज़ें ऐड करता हूँ। तो ये हमारी दोनों जो है ना जितने भी पीसेस थे सब कट चुके हैं। अब सबसे पहले हम बनाएंगे अपनी चॉकलेट। उसके लिए चाहिए इस तरीके की जो फोम आती है। सबसे पहले मैंने जो ये देख सकते हो, ये जो था ना इसमें एक चॉकलेट का ये शेप बन रहा होगा, इसे सिंपल नाप लेना है। तो मेरा ये पाँच सेमी बाई बारह सेमी का आ रहा था, तो उसी तरीके से एक फोम सीट ले ली है जो ये आती है दो एम एम की, स्पंज भी कह सकते हो, या फिर गाइस अगर आपके पास मोटी स्पंज है तो उसे भी पतला कर लेना और उसका सिंपल पाँच बाई बारह का एक इस तरीके से चकोर काट लेना है। मुझे थोड़ी सी मोटी चॉकलेट बनानी है और मेरी फोम पतली है तो इस वजह से मैंने दो पीस काटे हैं। अगर गाइस आपके पास एक मोटी स्पंज है तो उसे सिंपल एक स्पंज को भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर और पतली है तो तीन चार लेयर। और इसके बाद मैंने इसके एक के ऊपर एक रख के कुछ इस तरीके से चिपका के अपनी चॉकलेट का शेप बना दिया। अब हमारे फोम का पीस देख सकते हो कुछ ऐसा लग रहा है। अब क्या करना है, जो हमने ये चॉकलेट वाला काटा था अपना पीस, इसे लेना है और इसमें गाइस ये जो बीच में चॉकलेट का शेप बना हुआ है इसे स्केल से जो है ना इसकी साइडों को ऐसे मोड़ देना है। देख लेना आर पार जो है ना हल्का सा चमकेगा या फिर लाइट में देख लेना। तो मेरा तो अच्छे तरीके से मुड़ गया और उसके बाद उसके बीच में हमारा ये जो पीस था फोम का उसे कुछ इस तरीके से रखना है। और उसके बाद मैंने साइडों से थोड़े से किनारे और मोड़े और बेसिकली हमें ये जो हमारा फोम का पीस है इसे इसके अंदर पैक ही करना है और ये कुछ इस तरीके से पैक हो जाएगा। अगर आपका नहीं हो ना तो थोड़ा सा और पतला कर लेना, कर लेना अपने जो पीस को। तो मेरा तो अच्छी तरीके से फिट हो रहा था और उसके बाद जो ये हमारा जो कवर था इसे पूरा बंद कर देना है। और बंद करने के बाद हमारा जो चॉकलेट का जो मेन हिस्सा है कह सकते हो वो बन रहा है धीरे धीरे और हमारा जो ये फोम है अंदर फिट हो चुकी है। अब साइडों से भी जो है ना इसे बंद करना पड़ेगा। साइडों से बंद करने के लिए मैंने साइडों से पहले कट लगाया और उसके बाद गाइस पेपर को जो है पीछे की साइड में फोल्ड करके और चिपका देना है कुछ इस तरीके से। तो हमारी बस अंदर की ये जो बनी है ये अंदर की वाली चॉकलेट बन रही है और ये मैंने एक तरफ से बंद कर दिया और सेम उसी उसी तरीके से दूसरी साइड से भी बंद कर दिया है ग्लू गन लगा के। और देख सकते हो हमारी चॉकलेट कुछ इस तरीके की बन रही है या फिर कह लो कि बन चुकी ऑलमोस्ट। और चिपकाने के लिए फेविकोल भी यूज़ कर, कर लेना क्योंकि पेपर है चिपक जाएगा आराम से फेविकोल से भी। तो हमारी ये बीच की जो चॉकलेट आती है एकदम बढ़िया बन चुकी है, बढ़िया से गाइस दब भी रही है एकदम सही। चलो अब बनाते हैं अपनी फीस्टेबल्स का कवर। उसके कवर को बनाने के लिए जो ये हमारा टेम्पलेट था जिसके साइड में ब्लू कलर की पट्टी निकली हुई थी, इसे हमें मोड़ लेना है इस तरीके से जैसे कि बॉक्स टाइप का होता। अब देख ही सकते हो वीडियो में पहले तो लाइन बाई लाइन मोड़ना है, उसके बाद थोड़ा सा और, तो ये कुछ ऐसा लगेगा। और इसके फिर किनारों में हल्का हल्का फेविकोल लगा के, और मैं यहाँ पे फेविकोल यूज़ कर, कर रहा हूँ, देख सकते हो यहाँ पे ग्लू गन नहीं कर रहा क्योंकि गाइस मुझे एकदम अच्छे तरीके से चिपकन चाहिए, चाहे थोड़ा सा टाइम लग जाए। तो मैंने फेविकोल लगा के इसे चिपका दिया और उसके बाद इसके ऊपर का जो कवर था उसे कुछ ऐसे चिपका दिया। तो हमारा ये फीस्टेबल्स का जो खोल है वो कह सकते हो बन चुका है। और इसके अंदर अपनी चॉकलेट जो है ना एकदम जानी चाहिए अच्छे से, तो मेरी तो जा रही थी। जब आपको लगे कि सही जा रही है तो आप सिंपल इसके जो किनारे हैं उस पर भी हल्का हल्का फेविकोल लगा के बंद कर देना, जैसे रियल रैपर आता है एकदम वैसे ही। तो मैंने दोनों साइड से जो है फेविकोल लगा के इसे बंद कर दिया है और अंदर हमारी चॉकलेट पैक हो चुकी है। अगर गाइस आप इसको खुला रखना चाहते हो तो खुला भी रख सकते हो और अंदर से गाइस चॉकलेट निकाल के भी अपनी सेटिस्फैक्शन कर लेना, जैसे भी सही लगे। मैंने तो जो है ना इसके अंदर बंद कर गया और फिर इस पर फेविकोल लगा के चिपका दिया और तो भी ठीक है। और इतना ही नहीं यार, जब ये चिपका दिया तो फिर मुझे एक कमी खली कि यार इसमें से चॉकलेट भी निकालनी चाहिए मुझे, तो इसलिए मैंने ऐसी बिल्कुल सेम एक और अपनी फीस्टेबल्स बना ली, देख सकते हो। तो ये एक मैंने खुली हुई बनाई और एक बंद, तो एक में से हमारी जो है चॉकलेट निकलती है और एक पूरी बंद है, देख सकते हो। तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। और गाइस सेटिस्फैक्शन पूरा दबा के, जैसे फिडजेट स्पिनर में घुमाते रहो, इसे इस तरीके से दबाते रहो और इसमें से चॉकलेट भी निकाल लो एकदम अच्छे तरीके से। मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ, आवाज़ कैसे आती है।
तो फ्रेंड्स अपनी फीस्टेबल चॉकलेट्स बन चुकी है, आप देख सकते हो ये जो है ना एकदम बढ़िया तरीके से दब भी रही है। लेकिन मैं सोच रहा हूँ थोड़ी सी मोटी और कर सकता था मैं इसे, एक और लेयर लगा देता ना तो और भी ज़्यादा गद्देदार बनती, लेकिन सेटिस्फाई पूरा आ रहा है। और साथ में यार कवर के साथ भी एक तो मैंने पूरी बंद ही कर दी, लेकिन इसके अंदर पूरी चॉकलेट बना के रखी है यार, ऐसा नहीं कि बस मैंने इसमें फोम फोम भर दी हो। तो इसमें भी पूरा मस्त मज़ा और इसमें भी। और मैं सोच रहा हूँ यार बहुत सारी ऐसी फीस्टेबल्स बनाऊँ, और बाकी दस तारीख को रियल वाली लॉन्च हो जाएगी, एक बार चख के ज़रूर देखनी है, इसे तो नहीं चख सकते। और किसी ने खाई है कि बताओ कैसे लगती है। मैंने तो यार अभी तक एक बार भी नहीं ट्राई करी क्योंकि इंपोर्ट वाली बहुत महंगी थी, एक बार मैंने देखी थी। और भाई इतना शोर मचाता है ना हर वीडियो में मिस्टर बीस्ट की फीस्टेबल्स फीस्टेबल्स, तो इस वजह से भाई थोड़ा थोड़ा मन कर जाता था कभी कभी उसकी वीडियो देख दे, देख देख के। तो इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत तो एक्साइटेड हूँ यार कि एक तो टेस्ट करके देखेंगे ही कि कितना शोर है। और साथ में प्राइम भी लॉन्च हो रही है, प्राइम की भी एक आध बोतल थोड़ी सी चख के देख लेंगे कि वो भी कैसी लगती है। बाकी मैंने अपनी तो ये बना दी, इसे मैं अपनी टेबल पर रख दूंगा। तब भी गाइस मेरा मैं बोरियत आ गई या फिर ऐसी टाइम काटने के लिए बस ऐसे कचड़ कचड़ करते रहो। बाकी इस वीडियो में इतना ही। और अगर आप बनाना चाहते हो अपनी फीस्टेबल चॉकलेट तो बना सकते हो, सैने टेम्पलेट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, और कुछ आइडिया हो तो वो भी कमेंट में लिख देना। तब तक के लिए बाय, नमस्ते।